हे गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Product Life Cycle के बारे में। इसके अलावा इस सीरीज़ में प्रोडक्ट के रिलेटेड जो भी वीडियोस हैं उसका आपको यहाँ पे सीक्वेंस दिया गया है, तो आप इसे चेक कर सकते हैं। तो वीडियो में हम क्या-क्या स्टडी करने वाले हैं, सबसे पहले Product Life Cycle का मीनिंग क्या है, Product Life Cycle, then देखेंगे Product Life Cycle का चार्ट और जानेंगे इसकी स्टेजेस के बारे में, Introduction, Growth, Maturity, Decline. और लास्ट में इस टॉपिक को और अच्छे से समझने के लिए हम इसका एक example लेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं Product Life Cycle के मीनिंग से। Product Life Cycle एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें प्रोडक्ट मार्केट में एंटर और इंट्रोड्यूस होता है, ये इसका Starting फेज होता है, और इसके बाद इसका एंड फेज तब आता है जब ये मार्केट से बाहर चला जाता है या Decline होना स्टार्ट हो जाता है। एक Product Life Cycle की फोर स्टेजेस हैं, Introduction, Growth, Maturity और Decline. कुछ प्रोडक्ट Maturity स्टेज में रहते हैं जबकि कुछ Decline करना स्टार्ट कर देते हैं कंपटीशन ज़्यादा होने की वजह से, डिमांड में कमी की वजह से या किसी भी इकोनॉमिक सिचुएशंस की वजह से। तो ये है हमारा Product Life Cycle का चार्ट। तो जैसा हमने मीनिंग में देखा कि फोर स्टेजेस होती हैं, Introduction, Growth, Maturity और Decline. तो चार्ट में आपको एक्स एक्सिस पर लेना है टाइम और वाई एक्सिस पर लेना है सेल्स। तो चलिए इन फोर स्टेजेस के बारे में हम और अच्छे से जानते हैं। सबसे पहला है Introduction. इस स्टेज में कंपनी प्रोडक्ट क्रिएट करती है और इंट्रोड्यूस करती है टारगेट मार्केट और ऑडियंस में, ताकि अवेयरनेस को स्प्रेड किया जा सके। अब यहाँ प्रोडक्ट क्रिएट कर लिया है कंपनी में, काम है Introduction का, मतलब उसे मार्केट में इंट्रोड्यूस करना है कि ये हमारा प्रोडक्ट है, ताकि कस्टमर में जो भी उसका टारगेट ऑडियंस है, मार्केट है, उसमें अवेयरनेस क्रिएट हो सके। इसके लिए company advertising, message, channel, way, time select करती है। तो ये एडवर्टाइजिंग का पार्ट है, इसमें मैं कवर नहीं करूंगा। फिर भी अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न है तो एडवर्टाइजिंग की पूरी बुक सीरीज़ का लिंक आपको अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन में, तो आप वो चेक कर सकते हैं। इस स्टेज में प्रमोशन की कॉस्ट ज़्यादा होती है क्योंकि कंपनी को प्रोडक्ट के रिगार्डिंग अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा मनी स्पेंड करना पड़ता है। Introduction स्टेज में क्योंकि अभी-अभी प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस किया गया है मार्केट में, अभी उसका अवेयरनेस क्रिएट होगा, इसलिए सेल्स का जो वॉल्यूम है वो स्टेज में लो रहता है। तो अगर इन शॉर्ट ज़्यादा अच्छे से समझें तो सेल Introduction में कम होती है, कॉस्ट ज़्यादा होती है, क्योंकि एक तो हमें अवेयरनेस करनी है, एडवर्टाइजिंग करनी है, और जो प्रोडक्ट हमें बनाना है उसके लिए हमें बिल्डिंग की ज़रूरत होगी, मशीनरी की ज़रूरत होगी, लेबर चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए, तो कॉस्ट ज़्यादा होती है। प्रॉफिट लेस या नेगेटिव होते हैं क्योंकि सेल हमारी लो है और कॉस्ट हमारी ज़्यादा है, तो प्रॉफिट हमारे कम या नेगेटिव होंगे।
मार्केटिंग का ऑब्जेक्टिव अवेयरनेस क्रिएट करना होता है, एडवर्टाइजिंग लार्ज स्केल पर की जाती है। सेकंड है Growth. Growth स्टेज में प्रोडक्ट की अवेयरनेस क्रिएट होना स्टार्ट हो जाती है। अब कस्टमर्स प्रोडक्ट में इंटरेस्ट दिखाते हैं और उसे खरीदना स्टार्ट कर देते हैं। प्रमोशन कॉस्ट इस स्टेज में अभी भी हाई है क्योंकि सारा मार्केट अभी भी अवेयर नहीं है प्रोडक्ट के बारे में। तो मार्केट में अवेयरनेस तो है प्रोडक्ट के रिगार्डिंग कि ये प्रोडक्ट आ चुका है, कस्टमर इंटरेस्ट भी बता रहे हैं, लेकिन अभी भी उतनी अवेयरनेस क्रिएट नहीं हो पाई है जितनी करनी है। इस स्टेज में प्रोडक्ट की डिमांड और प्रॉफिट दोनों इंक्रीज होते हैं। Example के लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल, ये Growth स्टेज में है। वैसे तो मार्केट में थोड़ी बहुत अवेयरनेस है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल अभी मार्केट में हमारे पास अवेलेबल है, लेकिन फिर भी एक बड़े लेवल पर इसकी अवेयरनेस होना बाकी है। तो इसके की पॉइंट्स को इस टेबल से समझते हैं। सेल इसमें राइज करना शुरू हो जाती है, कॉस्ट अभी भी हाई है, प्रॉफिट राइज करना शुरू कर देता है। पिछले में लेस या नेगेटिव था तो इसमें प्रॉफिट बढ़ना शुरू हो गया है। मार्केट का ऑब्जेक्टिव होता है मार्केट शेयर को इंक्रीज करना और कस्टमर एक्वायर करना ज़्यादा से ज़्यादा। एडवर्टाइजिंग स्टिल लार्ज स्केल पर की जा रही है। थर्ड है Maturity. इस स्टेज में मार्केट अब अवेयर है प्रोडक्ट के बारे में, तो ये कंपनी की हेल्प करता है लार्ज क्वांटिटी में प्रोडक्ट को सेल करने में। इस स्टेज में कंपटीशन लेवल हाई रहता है। कंपनीज प्रोडक्ट का प्राइस रिड्यूस कर देती हैं ताकि वो कंपटीशन में बनी रहें। प्रमोशन कॉस्ट भी कम हो जाती है क्योंकि अब कंपनी का फोकस है कस्टमर एक्वायर करना और उन्हें प्रोडक्ट के बारे में रिकॉल करवाते रहना। Example के लिए जियो टेलीकम्युनिकेशन। तो इसके भी की पॉइंट्स देखते हैं इस टेबल में। सेल रैपिडली बढ़ती है, कॉस्ट कम होती है, प्रॉफिट रैपिडली बढ़ता है। मार्केटिंग का ऑब्जेक्टिव है मार्केट शेयर को इंक्रीज करना, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को एक्वायर करना और प्रोडक्ट को रिकॉल करवाना। एडवर्टाइजिंग अब मीडियम स्केल पर की जा रही है। फोर्थ है Decline. ये वो स्टेज है जहां प्रोडक्ट मार्केट से बाहर जाना स्टार्ट हो जाता है। इसका रीज़न होता है हाई कंपटीशन, मार्केट में नया प्रोडक्ट, इनोवेटिव टेक्नोलॉजी और कस्टमर की नीड्स में चेंज। कंपनीज के पास इस स्टेज पर डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, जैसे कि वो ये चूज़ कर सकती हैं कि अब उन्हें इस प्रोडक्ट के साथ डिसकंटिन्यू करना है, मतलब अब ये इस प्रोडक्ट को नहीं बनाएंगी।
प्रोडक्ट को मेंटेन करके रखा जा सकता है, उसमें नए फीचर्स को ऐड करके प्रोडक्ट के नए यूजेस को ढूंढा जा सकता है या फिर नई मार्केट में एंटर किया जा सकता है। तो इसके भी जल्दी से की पॉइंट देख लेते हैं। सेल Decline होना स्टार्ट हो जाती है, कॉस्ट लो होती है, प्रॉफिट Decline होता है। मार्केटिंग का ऑब्जेक्टिव होता है कस्टमर की लॉयल्टी को मेंटेन करके रखना। एडवर्टाइजिंग लो स्केल पर की जाती है। तो ये हमने देखी Product Life Cycle की फोर स्टेजेस। अब यहाँ पर मैं अपना एक पॉइंट ऐड करना चाहूँगा, आपको कहीं भी ये लिखना नहीं है, किसी भी एग्ज़ाम में आपको ऐड नहीं करना है, जस्ट वैसे ही आपको ये मुझे कमेंट करके बताना है कि क्या आपको लगता है कि मेरा ये पॉइंट वैलिड है। Decline के बाद जैसे कि हमने मीनिंग में पढ़ा, या तो वो मार्केट से बाहर हो जाता है या फिर उसमें कुछ नए फीचर्स ऐड कर दिए जाते हैं, कोशिश की जाती है कि उसे दोबारा से मार्केट में लाया जाए, लेकिन ये दो पॉइंट का कुछ कॉम्बिनेशन सा हो जाता है। तो मेरा ये मानना था कि यहाँ पर एक और स्टेज होनी चाहिए थी एग्जिट की, क्योंकि कुछ प्रोडक्ट बाउंस बैक करते हैं ग्रोथ स्टेज में, तो कुछ प्रोडक्ट ऐसे भी होते हैं जो कि Decline स्टेज में आते हैं और बाद में कुछ भी उसमें चेंजेस करके मॉडिफिकेशन करके वो बाद में उसे Maturity स्टेज में भी ले जाते हैं। तो इसके साथ अगर यहाँ पर एग्जिट स्टेज होती तो वहाँ पर हम ऐसे प्रोडक्ट्स को स्पेसिफाई कर सकते थे जो कि कुछ टाइम ड्यूरेशन के बाद बिल्कुल ही मार्केट से आउट हो जाते हैं। तो या आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको क्या लगता है कि मेरा पॉइंट वैलिड है या नहीं। तो चलिए अब लास्ट में Product Life Cycle की एक example देखते हैं। तो ये हमारे पास डेटा है जिसमें 2006 में टेलीकम्युनिकेशन ऑपरेटर्स का जो मार्केट शेयर था उसको बताया गया है, जैसे कि एयरटेल, बीएसएनएल, आइडिया, हच, रिलायंस और दूसरे अदर टेलीकम्युनिकेशंस ऑपरेटर। तो इनका आप ये यहाँ पे मार्केट शेयर देख सकते हैं। इसमें एयरटेल, बीएसएनएल, आइडिया, हच का शेयर सबसे ज़्यादा है। तो पिछला डेटा हमने देखा 2006 का, अब ये डेटा है हमारे पास 2018 का। यहाँ पर बॉक्स में आप इंफॉर्मेशन देख सकते हैं कि जियो को लॉन्च किया गया था 27 दिसंबर 2015 में, जो कि एक बीटा वर्जन था पार्टनर्स के लिए और एम्प्लॉय और पब्लिकली इसे अवेलेबल किया गया था 5 सितंबर 2016 में। क्योंकि जियो 2016 में आया था तो उसके दो साल बाद का मैं यहाँ पे डेटा ले रहा हूँ, एग्जैक्ट तभी का डेटा नहीं लिया था क्योंकि तब इंट्रोडक्शन स्टेज थी वो जियो की। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इंडियन मार्केट में कितने टेलीकम्युनिकेशन ऑपरेटर उस समय अवेलेबल थे। Airtel, BSNL, Idea, Vodafone, Jio, Aircel, Telenor, Tata Docomo, Reliance, MTNL। तो ये सारे कम्युनिकेशन ऑपरेटर्स थे जो 2018 में मार्केट में अवेलेबल थे। अब जियो इसमें ऐसा है जो कि ग्रोथ स्टेज में है, अभी ग्रोथ कर रहा है, Maturity लेवल पर अभी तक वो नहीं पहुंचा है। और वहीं दूसरी तरफ कितने सारे मार्केट ऑपरेटर यहाँ पर अवेलेबल हैं जो कुछ ना कुछ शेयर ऑक्यूपाई कर रहे हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो ज़्यादा शेयर हैं एयरटेल, बीएसएनएल, आइडिया और वोडाफोन का। इसके बाद फिफ्थ नंबर आता है जियो का। अब ये डेटा है 2020 का, तो आप इसमें देख सकते हैं कि टोटली मार्केट में सिर्फ पाँच ही टेली कम्युनिकेशन ऑपरेटर्स रह गए, बाकी सारे Maturity स्टेज से Decline स्टेज में आए और वो मार्केट से बाहर हो गए। कैसे यहाँ पर जियो ने सबसे पहले Introduction ली, फिर उसने ग्रोथ की, then Maturity स्टेज में अभी जियो काम कर रहा है। तो जियो के मार्केट शेयर में अभी कोई Decline देखने को नहीं मिला है। छोटे मोटे एक दो परसेंट या पाँच छः परसेंट के फ्लक्चुएशंस बिल्कुल देखने को मिले होंगे, लेकिन एक बड़ा Decline देखने को नहीं मिला है। वहीं 2018 में आप देख सकते थे कि हमारे पास eight to ten telecommunication operators हैं, जो कि आज के टाइम में 2020 में सिर्फ पाँच रह गए हैं। तो Product Life Cycle के लिए मुझे लगा कि रिलायंस जियो सबसे बढ़िया example रहेगा आपको अच्छे से समझाने के लिए। तो ये थी दोस्तों Product Life Cycle की हमारी चार stages. तो ये थी वीडियो Product Life Cycle के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे meaning, importance of product design.
Video कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपके किसी भी टॉपिक के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं वहीं आपको रिप्लाई करके या फिर उस पर एक अलग वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसी तरह की हर अपडेट के लिए student notes channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.